हलो फ्रेंड्स विल्कम बैक तो अन्य वीडियो तो गाईज अगर आप भी अपनी फोटोस को एडिट करना चाहते हैं एक लो क्वालिटी इमेज को अच्छी क्वालिटी का इमेज बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके बहुत ज़्यादा काम की होने वाली ये वीडियो को अन्त तक ज़रूर देखना इस वीडियो पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किसी भी लो क्वालिटी इमेज को एक अच्छी क्वालिटी का इमेज कैसे बना सकते हैं बहुत ही आसान सा तरीका है तो गईस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी स्रिक्वेस्टे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो image का quality बढ़ाने के लिए आपको एक app का जरूरत पड़ेगा एप का नहीं में रिमीनी ये वाला application आपको play store पे मिल जाएगा नहीं तो रिमीनी एप का link मैंने description में दिया हुआ है वहाँ से जाके आप रिमीनी एप को download कर सकते हैं एप को download करने के बाद आप photo का quality कैसे बढ़ाना है आप में जाकि उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ तो दोस्तों आपको आप को open कर लेना है आप open करने के बाद आपके सामने इस तरीके का interface आएगा तो यहां पर अपको get started पर click कर देना है अब यहाँ पर आपको इसको slide कर देना है यह slide हो जागा उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो यह arrow का mark है इस पर click कर देंगे अब जो app है इस तरीके से edit होगा आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से photo enhance करकी यह app देगा यहाँ पर दिखा रहा है तो यहाँ पर फिर से नीचे की तरफ यह arrow है इस पर click कर देना है अब दोस्तों यहाँ पर बोल रहा है सब्सक्रिप्सन लेने के लिए तो आपको सब्सक्रिप्सन नहीं लेना यहाँ पर आपको यह cut कर देना है कट होने के राद आप देख सकते हैं यहाँ पर give access to photos तो आपको photos पर access दे देना है अब यह आपको allow कर देना है यह देख सकते हैं सारा photos आगे आपको जिस भी photo का quality को enhance करना है वो photo simple से आपको यहाँ पर select कर लेना है जैसे कि मैं इस photo का quality enhance करना चाहता हूं तो मेरा यह photo है अब इसको enhance करने के लिए यहाँ पर enhance option है enhance पर click कर देंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि photo का quality जो वो enhance हो गया अभी photo पहले इस तरह का था अब simple से यहाँ पर इस तरह से slide करेंगे आपका quality enhance हो के आजगा यह आप देख सकते हो photo enhance होने के बाद कितना ज्यादा before ऐसा है after ऐसा है और यह पहले ऐसा था तो आप देख सकते हैं दोस्तों photo का quality काफी जादा enhance हुआ है तो अब इसको save करने के लिए ओपर में save option यहाँ पर click कर देंगे और यह save कर लेंगे जब आप save करेंगे तो free में save नहीं होगा दोस्तों यहाँ पर 30 seconds का आपको add देखना पड़ेगा तो यह add जब complete हो जाएगा उसके बाद आपका photo जो हो गैलरी में save हो जाएगा पूरा आप देख लो कैसे save होता है तो अभी हमारा यहाँ पर add complete हो गया है add complete होगे बाद यहाँ आपको यह cut कर देना है cut हो गया दोस्तों अब यह gallery में save हो रहा है photo अभी मैं आपक गैलरी ओपन करके दिखा देता हूं तो यह आप देख सकते हो कि हमारा जो फोटो है वो गैलरी में save हो गया और photo का quality भी काफी जादा अच्छा हो गया तो कुछ इस तरीके से आप भी किसी भी photo का quality को बढ़ा सकते हो I hope आपको वीडियो helpful लगी होगे वीडियो अच्छी पन्स्क्राओब वीडियो इस तरीके से पूलए एख